शुप्रभाद बचों, बचों, आज मैं आपको फिर से एकी मांत्रा बताऊंगी, इससे पर्ले भी मैं बता चुकी हूँ, आज मैं फिर से इससे बता रहे हूँ, आज इसे ध्यान से देखोगे और सुथ होगे, तो चले हम देखें कि एकी मांत्रा का प्रयोगर किस पर परते यह अई की मातरा लगाइने से सिज़ बाउमे लगाई तो कछए लगाई तोक ने पाउचारा तो नीकिन द देखा कर दॉख लगाई कि भ्यान देना है कि इसे भी अक्षा लिए उपर लगता है अक्षा लिए उपर लगता है और इसका उचारत अहीं होता है तो चले हम इसे बने समों को देखे, तो जोड के मैना, मौ जोड आई की मात्रा, जोड ना, सेम चैसे लिखे के मैना, अब है बौ जोड आई की मात्रा, जोड लौ, इसे क्या लिखे के बैल, अब है थो, जोड आई की मात्रा, जोड ना, इसे कैसे लिखे के खेला, जोड आई की मात्रा, जोड मो, जोड ना, खेल बड़ा, तो इस तरह हम जोड के भी लिख सकते हैं, आप तो सब्दों को नी पढ़े हैं, अब सब्द है, सेर और सेर, मेर और पैर, पैर और पैर, ने ना मेर, कैसा, मेरा, वे सा, वे सा, वे सा, जे सा, जे सा, जे सा, जे, पैर, कैर, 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 मेला मेला तो इस तरह हम जरी की मात्रा का प्लोग अप्चरों के साथ करते हैं अप्चर के उबड लगाते हैं दो अप्चरवाले सब्दों के साथ कुकरते हैं त्रीन अप्चरवाले सब्दों के साथ कुकरते हैं दो देशे सैने ये त्री नक्षर वाले शम्दों के साथ, चारक्षर वाले शम्दों के साथ भी करते हैं ये चारक्षर वाले शम्दों के साथ भी लगाते हैं अब कुछ वाके भी है, उसे भी हम पढ़ें वाके हैं नैना के पास एक मैना है नैना के पास एक मैना है यहां मैना में भी एक मात्रा का परिलोग हुआ है मैदान में वह उसे वह उसे मैदान में यहां मैदान में यहां मैदान में यहां में यहां में यहां जाख एक में यहां यहां तो आज हमने एकी मात्रा का प्रयोग करते हैं तो आज हमने एकी मात्रा का प्रयोग देखा अब यहां आपके नाम में अभ्यास है कि उप्यास का नाम लिखो अब यह है सैनिकुर यह है पैसा वो मिलिए यह पैसा यह है पैस यह है बैलूं यह है यह है जोर कर लिखो जोर कर लिखो तो जोर कर लिखो बच्चो हम पहले भी देख चुके हैं और यहां भी है जोर कर लिखो यह आईकी मात्रा जोर गाज उरय कोमकी column जोर में कची है में दान जाणन के हम में दान अब है बडिक को टोर हैकी मात्रा जोर सा यह क्या हों की है गैसा ब कर आईकी मात्रा जोड़ नी, जोड़ को, यह क्या हुँआ है? डैनिक, अब यह है, छोग जोड़ रही की मात्रा, जोड़ लाग, यह क्या हुँआ है? छैलाग, तो आज बच्चों हम देख, अब चुनों को जोड़ कर लिखना शिखा, एकी मात्रा से वात्यों पढ़ा और सब्द पढ़े हो तो आज के लिए नाई बच्चों धनिवान बच्चों